So hey hello everyone and I welcome you all to Unacademy. क्या आप परेशान हैं कि Physics की तैयारी कैसे स्टार्ट करें cuet exam के लिए? बोर्ड एग्जाम भी है आपका या जेईई और नीट की भी तैयारी अगर कर रहे हैं तो आपको cuet के बारे में नहीं समझ में आ रहा है। तो चलिए आज मैं आपकी सारी कंफ्यूजन को दूर कर दूँगा। cuet exam के बारे में अगर मैं बताऊँ आपको तो ये जेईई और नीट एग्जाम से अलग है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आपको क्लास ट्वेल्थ के ही टॉपिक्स पर फोकस करना है। ये बोर्ड एग्जाम से भी अलग है। क्यों अलग है? Because board exam में आपके कुछ डिलीटेड पार्ट हैं, यहाँ पर सब कुछ आपका आ रहा है, जो डिलीटेड नॉन डिलीटेड सब कुछ यहाँ पर है। और जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं वो एनसीईआरटी लेवल के ही है, बट पैटर्न वाइज आपको चीजें क्रैक करनी पड़ेगी। जो बच्चे हैं ना, पंद्रह लाख से बच्चे ज्यादा आपके बैठ रहे हैं यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए cuet, तो वो चीज कंपटीशन बनाता है। ठीक है, सीट्स हमारे पास लिमिटेड है, अच्छी यूनिवर्सिटीज की अगर बात करें, पेपर इजी है, बट करना कैसे है तैयारी वो मैं आपको यहाँ पे समझाऊँगा। तो syllabus तो देख लीजिए, क्लास ट्वेल्थ की जो आपकी ओल्ड एनसीईआरटी है वही आपका syllabus है यहाँ पे। ठीक है, syllabus तो आप जानते ही हैं क्लास ट्वेल्थ में। तो अब चलिए मैं आपको ये बताता हूँ कि cuet का Physics का जो पेपर है वो कैसा आएगा। आपको यहाँ पे मिलेंगे फिफ्टी क्वेश्चंस, पचास क्वेश्चंस होंगे आपके पास Physics के एग्जाम में। फोर्टी फाइव मिनट्स का आपके पास टाइम होगा। दस क्वेश्चन आपको छोड़ने होंगे, कुछ नहीं करना उसमें, बस आइडेंटिफाई करना है कौन से में ज्यादा कैलकुलेशन है या किसी में कुछ ऐसा फैक्ट पूछ लिया जो आपको नहीं पता। और चालीस क्वेश्चन असली में आपको अटेम्प्ट करने हैं। अगर आप ज्यादा भी अटेम्प्ट कर लेंगे तो जो सबसे पहले आपने अटेम्प्ट किए हैं ना फोर्टी क्वेश्चंस, वही चेक होंगे। अब जो फोर्टी क्वेश्चंस आपने किए हैं उसमें अगर आप सही क्वेश्चन करेंगे तो आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे और गलत करेंगे तो माइनस वन मार्क्स। तो नेगेटिव मार्किंग है, तो हमें अपनी स्ट्रेंथ पर खेलना है पूरा, नेगेटिव मार्किंग नहीं करनी है। और दस क्वेश्चन छोड़ने भी हैं यार, एनसीईआरटी लेवल के क्वेश्चंस हैं, पैटर्न हमें समझना है। तो ठीक है, पैटर्न समझ में आ गया कि पेपर का पैटर्न कैसा रहना है। फोर्टी फाइव मिनट्स फोर्टी क्वेश्चंस, तो बहुत ज्यादा टाइम आपको मिल रहा है क्वेश्चंस के लिए। तो चलिए अब ये देखते हैं कि दो सौ में से दो सौ Physics में कैसे आप लेके आएँगे, टू हंड्रेड का टारगेट स्कोर कैसे अचीव करेंगे। जैसे इलेक्शन में एक टारगेट रहता है ना, जो भी लीडर्स होते हैं कि हम जी इतनी सीट लेके आएँगे और पहले से ढिंडोरा पीट देते हैं, ऐसी तरह आप दो सौ में से दो सौ लेके आएँगे और पेपर पेन ऐसे करके सेंचुरी जैसे मार लेते हैं ना, वैसे कर देना आप पेपर में। सबसे पहली चीज मैंने यहां पे स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको बताया है। सबसे पहली चीज आपको एनसीईआरटी रीड करनी है। अच्छा, कई लोगों को तो एनसीईआरटी खोलते ही ना ऐसे चक्कर से आ जाते हैं, सर क्या लिख रखा है, बोरिंग बुक है, डायग्राम नहीं है, कोई भी, अ, चीजें अच्छी तरीके से नहीं दे रखी। नहीं, इसके लिए हमने क्या करा है, आपको हाईलाइटेड एनसीईआरटी प्रोवाइड करी है और हाईलाइटेड एनसीईआरटी अगर पढ़ लेंगे वहीं से क्वेश्चन जनरली बनते हैं, तो आपका बिल्कुल सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। अब एनसीईआरटी पढ़ने के साथ साथ आपको पैटर्न क्रैक करना है कि एनसीईआरटी का ये क्वेश्चन आया तो इसके ऊपर इस तरीके के किस किस तरीके के क्वेश्चन बन सकते हैं, तो वो भी मैंने पैटर्न क्रैक कर रखा है, वो मैं आपको बता देता हूं। और उसी तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलते हैं, कोई भी एग्जाम हो जाए वही पैटर्न आपके पास घूमता रहेगा।
फिर अगर क्रिटिकल डेटा, चार्ट्स और ग्राफ्स जो है वो एनसीईआरटी के काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लास्ट टाइम बहुत ज्यादा फैक्चुअल चीजें भी मॉक में डाली हुई थी और रियल पेपर में भी आई थी, तो वो या तो आप स्किप कर दें और या तो अगर आपने पढ़ रखा है तो तुरंत आप चीता बन जाएंगे और उसको मार्क कर देंगे। अब एनसीईआरटी अगर आपके पास ये तीन चीजें कंप्लीट हो गई, पैटर्न आपको समझ में आ गए, अब इनके नोट्स भी बना लेने हैं, शॉर्ट नोट्स, फॉर्मूला शीट। अच्छा, जो लोग बना लेंगे तो सही है, नहीं तो हम यहां पर किसके लिए हैं, इसीलिए हैं। फिर जब आपने एक बार कॉन्सेप्ट पढ़ लिया, फिर आपको कुछ भी चीज की टेंशन नहीं है, क्योंकि कॉन्सेप्ट बार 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 रिवाइज हम करते रहेंगे, जो हाईलाइटेड पार्ट है काफी जल्दी हो जाता है। इसके बाद आपको क्या करना है, एमसीक्यू की प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है टॉपिक वाइज। जैसे एक टॉपिक पढ़ा इलेक्ट्रोस्टैटिक, उसका कर लिया, या फिर कूलम्स लॉ पढ़ा उसका कर लिया, आपने इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स पढ़े उसका कर लिया, लॉजिक गेट पढ़ा उसके टॉपिक वाइज एमसीक्यूज कर लिए। फिर टॉपिक वाइज के बाद यूनिट वाइज पर आ जाइए, यूनिट वाइज के बाद कंप्लीट syllabus के मॉक पर आ जाइए। ये आपको इसी तरीके से सीक्वेंस बढ़ाना है एमसीक्यू का। ये नहीं कि सीधा ही पहुंच जाएंगे चीता बनने, सारे के सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे और फिर कहेंगे तो हमने तो सब कुछ पढ़ रखा है। दोबारा से रिक्वायरमेंट है कि दोबारा से आप पढ़िए एनसीईआरटी को, देखिए, पैटर्न क्रैक करिए, उसके नोट्स बनाइए और फिर इसके बाद ये काम करिए। इसके बाद मॉक टेस्ट, एक बार आपने ये सारा काम कर लिया, इसके गो थ्रू हो गए, उसके बाद मॉक टेस्ट पर जाइए, वेरियस लेवल के मॉक टेस्ट दीजिए, इजी, मीडियम, हार्ड, जो Unacademy ने आपको पूरा का पूरा प्रोवाइड कर रखे हैं मॉक टेस्ट की अगर हम बात करें, और टॉपिक वाइज यूनिट वाइज भी क्वेश्चंस हमारे पास बहुत बड़ा डेटाबेस है। मैं तो क्लास में ही ये सारे क्वेश्चंस करवा देता हूं साथ के साथ कि ये पैटर्न रहता है, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपको क्या करना है, ये स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है। वन टू थ्री आप इस तरीके से काम कर सकते हैं। एनसीईआरटी खत्म करी, एमसीक्यू की प्रैक्टिस करी, मॉक दिया, ठीक है। लास्ट टाइम का मॉक भी आप देख सकते हैं। तो एक बारी पूरा ये एक चार्ट को खत्म कर दीजिए, ये नहीं कि एक टॉपिक पर काफी ज्यादा टाइम आप लगा रहे हैं। पहले एक सीक्वेंस को खत्म करिए, फिर दोबारा आइए, फिर तीसरा बार इस तरीके से कर लेना। फॉर्मूला शीट देखिए, ऐसी इस तरीके की फॉर्मूला शीट मैंने आपको प्रोवाइड कर रखी है, हैंड रिटन भी और इसके अलावा टाइप भी। तो ये मैं सारी की सारी चीजें आपको प्रोवाइड हो जाएगी, पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल Physics का, इसके लिए बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। फिर बात करें कि बुक लिस्ट क्या आप फॉलो करें। अगर आपको CUET में 200 आउट ऑफ 200 लेने हैं तो पहली चीज ओल्ड एनसीईआरटी आपको फॉलो करनी है, या तो कहीं से खरीद के लीजिए, बुक शॉप पे जाइए और बोलिए ओल्ड एनसीईआरटी दे दो जिसमें कम्युनिकेशन सिस्टम हो। अगर ओल्ड एनसीईआरटी आपको नहीं मिल रही है तो नेट से डाउनलोड कर दो, नहीं तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे जाओ, वहां पे मैंने आपको प्रोवाइड करी है हाईलाइटेड एनसीईआरटीज। फिर मेरे नोट्स, उसको तो भूल ही नहीं सकते, और मेरे असाइनमेंट्स जिसको मैंने टॉपिक वाइज पैटर्न वाइज पूरा बना रखा है Physics में आपके अच्छे मार्क्स के लिए। इसके बाद CUET के previous year questions, last year जो बच्चों ने एग्जाम दिए थे, हमने उनके इकट्ठे करे पेपर जो उन्होंने मार्क किया, उनकी आंसर कीज जो आई थी उनके, तो वो आपको यहां पे मिल जाएंगे, ये हम ही आपको प्रोवाइड करेंगे। इसके अलावा नीट के पीवाईक्यूज सिर्फ क्लास ट्वेल्थ के, ये आपका लास्ट लेवल है जो आप तैयारी करेंगे, और एनसीईआरटीज को पढ़ते रहिए, क्रैक करते रहिए।
ठीक है। अच्छा, कई लोग पूछेंगे सर ये तो काफी इजी लग रहा है, so do I require coaching, क्या मुझे कोचिंग लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए? देखिए कोचिंग किस लिए ली जाती है वो मैं आपको बताता हूं। अगर आप कोचिंग ज्वाइन करते हैं तो कोचिंग आपको ये चार चीजें प्रोवाइड करती है। पहली बार आपको यहां पे हम प्रोवाइड कर रहे हैं कैलेंडर शेड्यूल की आपकी जो पूरा का पूरा 15 चैप्टर्स जो हैं उसको धीरे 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 हम कंप्लीट कराएंगे, आपके छोटे छोटे टारगेट्स हम ही बना के देंगे, तो ये काम हो जाता है। दूसरी बात, हम धीरे धीरे लेवल्स बढ़ाते हैं क्वेश्चंस का, सो डैट कि आपका कॉन्फिडेंस बना रहे, बिकॉज कॉन्फिडेंस बना रहेगा तो आप चैलेंज लेने के लिए तैयार रहेंगे, चैलेंजिंग क्वेश्चन भी करेंगे, उसको एक्सेप्ट करेंगे, और चैलेंजिंग क्वेश्चन करेंगे तो आपकी कैपेबिलिटी भी इंप्रूव होगी और धीरे धीरे जो आपको इंप्रूवमेंट दिखेगी वो फाइनली जाके एग्जाम में दिखेगी। ठीक है, तो कोचिंग आपको ये चीज प्रोवाइड करती है। अगर आप खुद से शेड्यूल बना के पढ़ सकते हैं तो अच्छी बात है, बट 15 लाख बच्चे हैं, सीट्स काफी कम है, बाद में आप सोचेंगे कि मैं कोचिंग ले लेता तो अच्छी बात रहती और जो मेरा दोस्त है वो कोचिंग नहीं ली, है ना, मतलब उसने कोचिंग ले ली उसका हो गया, तो वो फिर जिंदगी भर चुभती है बात। एक मतलब 3 महीने की यहां पे तैयारी है, कॉलेज में जाओगे अच्छी लाइफ रहेगी जिंदगी भर। दो ही चीजें होती हैं दुनिया में, या तो सक्सेस मिलती है नहीं तो बहाना मिलता है। ये बहाना खत्म कर दो। दूसरी बात, बहाना यहां पर Unacademy क्यों ज्वाइन करें? बिकॉज Unacademy पर पर्सनल अटेंशन जितनी आपको मिलती है ऐसा कहीं पर नहीं मिलती। टीचर एक एक बच्चे को जानता है। मैं आपको दिखाता हूं, ये हमारा है लास्ट टाइम का रिजल्ट, अमर बच्चे। देखिए मैं अपनी स्पेशल क्लासेस जो लेता हूं उसमें मैं क्या है स्क्रीनशॉट डाल देता हूं जो हमारे पोल्स में टॉप करते हैं, और मेरी क्लासेस अगर आप CUET की जाके देखेंगे आपको ये सारे के सारे अमर बच्चे वहां पे मिल जाएंगे। अनुपमा कुमारी, अदिति भगत, गर्व अग्रवाल, खुशी, रेनू मलिक, साक्षी और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने 99 परसेंटाइल से ज्यादा स्कोर किया है। तो ये आपको मिल जाएंगे। ये रिजल्ट है जो हम आपको रिजल्ट दिखा रहे हैं। पर्सनल अटेंशन के साथ आपको यहां पर फिजिक्स में पढ़ाऊंगा, हैंड होल्डिंग। आपने इससे पहले कुछ पढ़ा हो नहीं पढ़ा हो कोई दिक्कत नहीं है। अब लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको ज्यादा चीजें ट्राई नहीं करनी, लिमिटेड रिसोर्सेज रखने हैं, लिमिटेड syllabus आपका है और रिटर्न फॉर्मेट में तैयारी करनी है बार बार, और उसके लिए Unacademy है आपके साथ। आप ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy यूजिंग कोड MS25। और इस यूट्यूब चैनल की अगर हम बात करें तो बहुत सारी चीजें हम फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं आपको। आरहम बैच जैसे है कि हम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। Thank you for watching this video. और हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइए T dot me slash physics U E T, because मेरी क्लासेस की पीपीटीज आपको इसी टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। सो थैंक यू, और अपने दोस्त के साथ जरूर शेयर कर देना, क्योंकि कॉलेज में यार अनमूल्य मिलते हैं। अगर आप अकेले अकेले चले जाएंगे कॉलेज में तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। अपने दोस्तों के साथ जाइए, इसलिए वीडियो जरूर शेयर करके आइए। सो थैंक यू, और लाइक करके जरूर जाना। Bye bye.